Hello aspirants, welcome to GEOMETRY SCHOOL. Aspirants, 18 दिसंबर को आपका एग्जाम है rastriya military schools का। ये हमारी TABADTOD सीरीज है 300 क्वेश्चंस की। इसमें आज मैं आपको कराऊंगा test number four, test number three, sorry, test number three question कराऊंगा। इंटेलिजेंस सेक्शन है ये। ये आपको किस किस एग्जाम में मदद करेगा आपको, इसमें आपको ऑल इंडिया sainik school में इंटेलिजेंस जो आती है, रीजनिंग आती है, वहाँ पे हेल्प मिलेगी, और साथ में यूपी sainik school, इन एग्जाम में भी आपको इसमें फ़ायदा मिलेगा। लेकिन फिलहाल ये सबसे ज़्यादा टारगेट किया मैंने आपका जो RMS का एग्जाम है 18 दिसंबर को, उसको। और ध्यान रखना, मैंने इजी क्वेश्चन इसमें बिल्कुल नहीं लिए, मेरा टारगेट है टफ क्वेश्चन। मैं इसमें टफ क्वेश्चन करा रहा हूँ सारा, इजी क्वेश्चन आपको एक भी नहीं मिलेगा, क्योंकि इजी क्वेश्चन तो बच्चों आप कर लोगे, बात है टफ क्वेश्चन कौन करेगा। क्लियर? तो मैं, मेरा सारा फोकस आपसे टफ क्वेश्चन कराने का है। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, मैं कोई भी इसमें हल्का क्वेश्चन या इजी क्वेश्चन नहीं ले रहा हूँ, टफ क्वेश्चन सारे इसमें मेरे फोकस पे हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन पे क्लिक कर लो, वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करो, शेयर करो। ये हमारे बैचेज हैं, कौन से? RMS सफलता बैच है, कर्तव्य बैच है और टारगेट बैच है। ये हॉस्टल बैच है, 25 सीट्स है, इनमें से अपना एडमिशन लो और अपनी सीट को कंफर्म करो। सिलेक्शन की गारंटी हम लोग देते हैं, लेकिन बच्चों आपको टाइम देना होगा। I repeat, आपको टाइम देना होगा। अगर आप हमें टाइम देंगे तब हम आपको सिलेक्शन की गारंटी देते हैं। क्लियर? चलिए, ये हमारा रैंकर बैच है, लाइव बैच है, ये आरआईएमसी के लिए, जो जून में जिन बच्चों का एग्जाम होगा, आरआईएमसी जून की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए हमारा क्या है, रैंकर बैच है। 25 स्टूडेंट्स में इंटेक है। अचीवर्स बैच है, ये हमारा लाइव बैच है। अचीवर बैच किसके लिए भाई? लाइव बैच है। ये RMS आपका सीईटी नेक्स्ट ईयर के लिए हमारा आपका क्या है, अचीवर बैच है। इसमें 1 जनवरी से क्लास स्टार्ट हो जाएंगी और इसमें अभी रजिस्ट्रेशन ओपन है, तो आपको यहाँ पे अपने आप को बुक कर लेना है। अगर मैं बात करूँ ऑल इंडिया sainik school के टॉपर प्रो बैच में आप एडमिशन ले सकते हैं, और ये अगेन लाइव बैच है, ये हॉस्टल बैच नहीं है, लाइव बैच है, टॉपर प्रो। क्लियर? चलिए आज का क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 देखो, इस तरह का कोड है, वार्डन, वार्डन को कोड किया गया है आपका एस जे। तो वार्डन में लिखो, वार्डन के क्या है भाई, 23, ए की वैल्यू कितनी है 1, 18, डी 4, 5 और 14। एस कितना है भाई आपका 19, जे कितना है भाई आपका 10, क्लियर, जे कितना है 10 है आपका। सिमिलरली I कितना है 9 है, कितना है भाई 9 है। साथ में अगर मैं बात करूं डब्लू, डब्लू कितना है भाई आपका 23, और एफ कितना है, एफ है आपका 6, और बी कितना है भाई आपका, बी है आपका 2। अब इसमें देखो भाई कोड, कोई कोड बन रहा है क्या, आ, आपका बन रहा है भाई देखो। तो बच्चों अगर आप इसमें देखें तो 23 में अगर मैं 23 में अगर मैं 5 ऐड करूं तो मुझे मिलेंगे 28, और 28 को मतलब 2 को, भाई 2 को आप 28 भी तो बोल सकते हो भाई। जेड 26 हुआ, फिर ए 27 हो जाएगा और बी कितना हो जाएगा 28। तो यहाँ पे क्या होगा, ये 28, इसमें मुझे 5 ऐड कर दिया मैंने। 1 में मैंने फिर से क्या किया, 5 ऐड कर दिया। 18 में मैंने फिर से 5 ऐड कर दिया।
फिर मैंने चार में पाँच ऐड किया, पाँच में मैंने पाँच ऐड किया और चौदह में मैंने पाँच ऐड किया, तो मैं इधर से पाँच ऐड होते जा रहे हैं। सिमिलरली अब आते हैं हम ऑफिस में। सबसे पहले ऑफिस का नंबरिंग लिखिए। ऑफिस में ओ कितना है पंद्रह, एफ सिक्स, सिक्स, आई नौ है, तीन है और पाँच है। तो पंद्रह में आप पाँच ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी। छः में कितना ऐड करेंगे ग्यारह हो जाएगा, छः में कितने करेंगे ऐड ग्यारह हो जाएगा, नौ में कितने करेंगे चौदह आ जाएगा, तीन में कितना आठ करेंगे और पाँच में करेंगे दस। अब इनका कोड लिख दीजिए। दस किसका कोड है, जे का। एट किसका कोड है, एच का। फोर्टीन किसका कोड है, एन का। ग्यारह के का है, के का है और टी ट्वेंटी का है। ठीक है, तो ये कोड बना J H N K K T, J H N K K T here. ठीक है, J H N K K T. बहुत टफ क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा, इजी क्वेश्चन मैं बिल्कुल नहीं कराऊंगा आपको। ये एक सीरीज है, देखो यहाँ पे लिखना शुरू करो भाई। बी का कोड कितना है, बी का कोड है भाई आपका टू, वाई का कितना है अब आपका ट्वेंटी फाइव और टी का है ट्वेंटी। फिर देखो डब्लू का कोड कितना हो गया, डब्लू का कोड हुआ कितना, नीचे लिखता जा रहा हूँ, डब्लू है आपका ट्वेंटी टू, ठीक है भाई ट्वेंटी टू है, ओ सॉरी ट्वेंटी थ्री है डब्लू। फिर यू कितना कोड है भाई आपका ट्वेंटी वन और क्यू कितना कोड है आपका सेवनटीन। तो इसमें क्या हुआ भाई, देखो इसमें कुछ बन रहा है अभी, आ, चलो अभी देखते हैं क्या बनेगा। आ, आर कितना है भाई एटीन, ओ कितना है पंद्रह और ये एन कितना है चौदह। ठीक है, एक बात तो क्लियर हो गई यहाँ से, देखो हर एक कम होता है, तीन कम हो गया। अगले में देखो एम कितना है आपका थर्टीन, एम थर्टीन और के इलेवन। तो यहाँ से आप एक बात देख रहे हैं minus three, minus three, minus three, clear. तो माइनस थ्री कम हो रहे हैं। तो जब आप के से माइनस थ्री कम करेंगे तो एट आएगा, एट, और एट किसका कोड होता है एच का। ठीक है, तो लास्ट का अक्षर एच आएगा, इसमें एच नहीं है, इसमें एच नहीं है, दो में एच है। ठीक है, इसमें एच है और इसमें एच है और बीच वाला सेम है आई। तो देखो पच्चीस है यहाँ पे, चार कम हुआ, चार कम हुआ, चार कम हुआ, इस बार चार कम होगा तो नौ आएगा। नौ किसका कोड होता है आई का। तो लास्ट में एच आएगा, उससे पहले आई आएगा। शुरुआत में क्या आएगा देखो भाई, टू को आप क्या लिख सकते हो, टू को आप ट्वेंटी एट भी तो लिख सकते हो। तो ट्वेंटी एट में से मैंने फाइव कम किए, फिर मैंने फाइव कम किए, फिर फाइव कम किए, इस बार फिर फाइव कम करूंगा। तो जब मैं बच्चों थर्टीन में से फाइव कम करूंगा तो एट मिलेगा, और एट किसका कोड है एच का। तो H I H is the right answer. तो कौन सा है भाई, option number C, H I H is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बिल्कुल सेम प्रोसेस करेंगे। डी का कोड कितना है भाई चार, ई का कोड कितना है पाँच और सी का कोड कितना है तीन। सी का है आपका तीन। एच का कोड कितना है भाई एट, आई का कोड कितना है नाइन, जी का कोड कितना है सेवन। तो आप देख रहे हैं चार ऐड हो रहा है सब में, सब में चार ऐड हो गया। एल कितना है अभी आपका ट्वेल्व, के इलेवन है आपका और एम कितना है आपका थर्टीन। क्लियर। तो अब फिर से कितना ऐड हो रहा है भाई आपका एल के आपका ग्यारह पाँच चार, इसमें दो ऐड हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हो सकता है गलत भी टाइप कर दिया हो। ओके, और ये बोला है कौन सा इसमें अलग है, अलग कौन सा है। देखो पी का लिखते हैं, पी का कितना है भाई आपका सोलह, सत्रह, और ओ कितना है आपका? पंद्रह। क्लियर? ओ कितना है आपका? पंद्रह है। ठीक है भाई, चलिए। टी कितना है आपका? ट्वेंटी, यू कितना है? ट्वेंटी वन, एस कितना है? नाइनटीन। तो आप क्या देख रहे हैं भाई, देखो पहले सारों में चार ऐड हो रहे हैं, प्लस फोर सब में ऐड हुआ, इसमें भी प्लस फोर, इसमें भी प्लस फोर, इसमें भी प्लस फोर। फिर यहाँ पे क्या हुआ, इसमें आपका ऐड हुआ प्लस फोर, इसमें प्लस टू, और इसमें क्या हुआ आपका प्लस सिक्स। तो मीन्स यहाँ पे फोर ऐड फोर ऐड होना था, लेकिन ये ऐड कितना हुआ, किसी में छः ऐड हुआ, किसी में दो ऐड हुआ। तो एक्चुअल में आना क्या था, आना था ये बारह, नौ में ऐड करेंगे तो चार करेंगे तेरह, और सात में ऐड करेंगे तो ग्यारह, ये आना था। क्लियर, ये आना था। तो बारह कोड किसका है भाई, बारह एल का, तेरह किसका कोड है एम का, और ग्यारह किसका के का। एल एम के, एल एम के आना था, एल एम के आना था। तो गलत क्या हुआ, एल के एम लिखा है, एल एम के आना था लेकिन एल के एम लिख दिया, तो गलत क्या हुआ, एल के एम। तो राइट आंसर क्या हुआ बच्चों, एल के एम। राइट आंसर क्या हुआ, एल के एम। क्लियर। चलिए, हाँ भाई, बहुत मैं बता रहा हूँ, मैं टफ टफ क्वेश्चन लेके चलूंगा। A is taller than F, three person, C is shorter than F three पर, देखो A is taller than F three person, ये कुछ बात बनी नहीं। C is shorter than D, who is tallest, B is taller than E, C is neither shorter than F nor taller than A, who is the second shortest person among the, ठीक है कोई नहीं। Clear. A is taller than F three percent, देखते हैं ए एफ से तो टॉलर है ही और थ्री परसेंट से भी टॉलर हो सकता है। पहले यहाँ देखते हैं C shorter than D, D तो देखो आ, चलिए पहले ये देखते हैं जो क्लियर क्लियर लिखा, C is shorter than D, तो डी यहाँ पे है तो सी यहाँ पे लिख लिया मैंने, ठीक है, ऐसे मैं लिख रहा हूँ उनको। D, C shorter than D, D who is the tallest, तो डी सबसे ज्यादा टॉलेस्ट, अब इसके इधर कोई नहीं आ सकता, ये सबसे ज्यादा इधर कुछ नहीं है, सबसे बड़ा हो गया D. B is taller than E, C is, अच्छा ओके, बी क्या है भाई, किससे, ई से टॉलर है, ठीक है। C is neither shorter than F nor taller than A, तो सी क्या है, वो शॉर्टर देन एफ नहीं है, तो मीन्स एफ इधर कहीं आएगा, नोर टॉलर देन ए, और ना ही वो ए से टॉल है, तो ए यहाँ पे कहीं आएगा। क्लियर भाई, इस तरह से टॉल नहीं है, क्लियर ओके। और बी क्या है भाई, साथ में बच्चों एक बात और ध्यान रखना, और यहाँ पे एक बात और बोली गई है कि A is taller than F, A taller than F clear हो गया। ये थ्री परसेंट यहाँ पे कुछ ना कुछ उन्होंने मुझे लगता है मिसप्रिंट है कुछ ना, चलो देख लेंगे उसको। और B is taller than E, अब B is taller than E कहाँ पे आएगा भाई आपका, तो बी को अगर मैं यहाँ रखूँ और ई को मैं यहाँ रखूँ, क्योंकि ए, ए तीन परसेंट से, ए एफ से भी टॉलर है और थ्री परसेंट से भी टॉलर है, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये बन गई कहानी, ये बना आपका स्ट्रक्चर, यहाँ पे ए एफ से टॉलर हो गया और तीन परसेंट से टॉलर हो गया, ठीक है।
Who is second shortest person among the given, तो इनमें सेकंड शॉर्टेस्ट पर्सन कौन हुआ? ई। तो आंसर क्या हुआ आपका? Option number C. Clear, option number C इसका राइट आंसर हुआ। अंडरस्टूड। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सेवन चिल्ड्रन, चिल्ड्रंस मत बोलना, गलत हो जाएगा। सेवन चिल्ड्रन, चिल्ड्रन अपने आप में ही एक प्लूरल वर्ड है, कभी चिल्ड्रंस लिख दो यहाँ पे। A B C D E F G are standing in a queue from top to bottom, तो टॉप टू बॉटम देखो ऐसे क्यू में है वो, 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। E is fifth place, E is at fifth place, तो ई इज फिफ्थ प्लेस, अब हमें नहीं पता वो टॉप से है कि बॉटम से है, कुछ, कुछ नहीं पता। तो 1 2 3 4 5 ई को मैं यहाँ रखूँ, 1 2 3 4 5 ई को मैं यहाँ रखूँ, कोई दिक्कत नहीं है। Only C is between, okay, only C is between A and B, G is at the bottom, तो जी को यहाँ रखिए, जी को यहाँ रखिए। B is 3 place after F, ठीक है, आ, ओके, ठीक है भाई। आ, आ, standing in a queue from top to bottom खड़े हैं तो भाई क्लियर बात हो जाएगी कि भाई ये यहीं पे, ई यहीं पे खड़ा है, कोई दिक्कत नहीं। C is between A and B, अब सी क्या है, ए और बी के बीच में बैठा है, तो, अ, G is at the bottom, B is 3 place after F, okay. तो अगर बच्चों एफ के बाद में, आ, देखो अब मैं इसको, मैंने दो इसकी पॉसिबिलिटी ले ली, ठीक है। G is bed, B is 3 place after F, अगर मैं एफ को यहाँ रखूँगा तो बी कहाँ पे आएगा, बी यहाँ पे आएगा। And C is between A and B, तो मैं C is between only C, तो ए एंड बी पे मैं कहीं भी नहीं रख पाऊंगा, तो ये तो हो जाएगा गलत। तो एफ को मुझे यहाँ रखना पड़ेगा, 3 प्लेस आफ्टर बी यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। C is between A and B, तो ये सी हो जाएगा और ए और बी के बीच में हो जाएगा, ठीक है। अब कौन सा बचा आपका, डी बचा। What is the position of D from the top, तो डी यहाँ पे बच गया आपका, ठीक है। अब कौन सा, 1 2 3 4 5 6, तो डी की पोजीशन क्या हुई, 6। क्लियर। इस तरह से आपको पॉसिबिलिटी बना के इन क्वेश्चंस को करना है। Radhika rank sixteen from the top and thirteen from the bottom. देखो टॉप से कितना है 16, बॉटम से कितना है भाई 13। How many students are there, तो देखो आप जब टोटल स्टूडेंट्स कैसे निकालते हैं, टोटल स्टूडेंट्स होते हैं top plus bottom minus 1, तो 16 plus 13 minus 1 that is 28। Clear. चलिए L M N O P Q R, Q तक बैठे हैं, 6 पर्सन है, sitting around a round table, तो राउंड टेबल कुछ ऐसा टाउ टेबल होगा, ठीक है। 1 ठीक, 2 3 4 5 6 ऐसे बैठा लो या आप ऐसे बैठा सकते हो, ठीक है। ये भी राउंड टेबल है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अगर आप ऐसे बैठाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। चलिए मैं ऐसे बैठा लेता हूँ, देखो 1 2 और 3 बन गया, 6 पर्सन बैठे हैं, आमने सामने भी बैठ जाएंगे। P is opposite to Q, देखो P अपोजिट है Q के, clear. Q is to the left of L, अब ये नहीं पता कि भाई Q इमीडिएट लेफ्ट है या नहीं, ऐसा कुछ नहीं पता है। तो भाई Q यहाँ पे भी हो सकता है, Q L यहाँ पे भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, ठीक है। तो Q क्या है, L के लेफ्ट में है। O is not next to N, O क्या है, N के नेक्स्ट में, N is to opposite to L, ठीक है। N क्या है भाई, L के अपोजिट है। देखो भाई अगर मैं L को यहां बैठाऊंगा तो यहां पे कौन आ जाएगा, N, N क्या है, अपोजिट है। O is next to N, तो O क्या है, नेक्स्ट है N के, ठीक है, क्लियर। अब कौन बच गया भाई आपका, L M N, L M बच गया ना, N सॉरी M, ये बचा आपका, ठीक है। तो ये कुछ कहानी बनी है आपकी। अब इसमें क्या कह रहा है, who is, uh, to the right of M, who is to the right of, देखो इसको थोड़ा थोड़ा लैंग्वेज में आती है, इमीडिएट राइट बोलना चाहिए भाई। एम के राइट में तो ये भी है, ये भी है, ये भी है, सभी हैं, लेकिन इमीडिएट राइट में पी है, ठीक है। तो आप इसको थोड़ा अरेंज करके चलना इस तरह की मिस्टेक्स को, क्योंकि RMS वगैरह इस तरह की मिस्टेक क्वेश्चन सेटर जो करते हैं, जो क्वेश्चन सेट करेंगे वो इस तरह की मिस्टेक करेंगे, आप डोंट वरी, आपको इस तरह की चीज़ें देखने को मिलेगी। Who is to the right of M, तो एम के राइट में कौन है, पी, क्लियर। चलिए V W X Y Z are sitting in a row facing north, चलिए ये 2 3 4 5। W is between V and X, Y is to the left of Z, who is at, uh, one end, ठीक है, कि मीन्स जेड क्या है भाई, एक एंड पे बैठा, जेड यहाँ बैठा है या जेड बैठेगा, आपको ऐसे कर लेना, वहां पे दो लाइन बनाना, जेड यहाँ पे बैठेगा, या तो लेफ्ट हैंड पे या राइट हैंड पे बैठेगा Z. Y is to the left of Z, अगर जेड यहाँ पे बैठेगा तो फिर वाई इधर नहीं बैठ पाएगा, तो ये पॉसिबिलिटी हो गई कैंसिल, क्लियर। चलिए X sits in the centre, देखो एक्स क्या है, सेंटर में बैठा हुआ है, तो एक्स को हमने यहाँ बैठा दिया। और डब्ल्यू क्या है, वी और एक्स के बीच में बैठा है, क्लियर। डब्ल्यू क्या है, वी और एक्स के बीच में, तो डब्ल्यू कहाँ बैठाना पड़ेगा भाई, यहाँ तो बैठेगा नहीं, तो डब्ल्यू बैठेगा आपका यहाँ पे और वी बैठेगा यहाँ पे, क्लियर। और कौन सा बच गया भाई आपका, वी डब्ल्यू एक्स वाई, तो वाई आ गया यहाँ पे। Who is to the right of X, तो राइट ऑफ एक्स कौन है, वाई, क्लियर। तो वाई हो गया आपका राइट आंसर। चलिए देखो मैं बता रहा हूँ ये भी जेड भी ठीक है, लेकिन ये क्वेश्चन की दिक्कत है, इमीडिएट वर्ड यूज करना चाहिए। In a certain code language apricot is written as G L X R I K Z.
तो एप्रीकोट को क्या लिखा गया है, एप्रीकोट को लिखा गया है भाई ए का वन है, सोलह है, अट्ठारह है, नौ है, तीन है, पंद्रह है और टी फोर क्या है, बीस है। जी कितना है आपका, सात है, एल कितना है आपका, ट्वेल्व है, एक्स कितना है आपका, ट्वेंटी फोर है, और आर कितना है आपका, एटीन है। तो आप क्या देख रहे हैं भाई, आ, सात इसमें प्लस छः ऐड हुआ, फिर इसमें माइनस चार हुआ, प्लस छः ऐड हुआ, तो और प्लस नौ ऐड हुआ, ऐसा कुछ दिख नहीं रहा, ठीक है। ओके, इसको दोबारा थोड़ा लिखते हैं। बोले ए का वन है, पी का सोलह है, आर का अट्ठारह है, आई का नौ है, तीन है, पंद्रह है और बीस है। जी का कितना है भाई, जी का सात है, बारह है, चौबीस है, अट्ठारह है, नौ है, ग्यारह है और ट्वेंटी सिक्स है। तो अगर ध्यान से इसमें देखें हम लोग तो क्या हो रहा है भाई, यहाँ पे प्लस छः माइनस चार प्लस छः, ठीक है, प्लस छः माइनस चार प्लस छः। अगर मैं यहाँ देखूँ प्लस छः माइनस चार प्लस छः, ठीक है, ये एक कोड बन गया यहाँ से, यहाँ से एक कोड ये बन गया और यहाँ पे हो गया प्लस नौ, ठीक है। ये पूरी बात यहाँ पे अगर देखा जाए तो चल रही है, क्लियर, ठीक है भाई। चलो अब हम ऐसे इसमें करते हैं, ऑरेंज में, ऑरेंज कितना हुआ भाई, ओ पंद्रह हुआ, आर अट्ठारह, ए कितना हुआ वन, एन कितना हुआ भाई फोर्टीन, जी सात और ई पाँच। अब इसमें क्या करेंगे, हमें पंद्रह में क्या करना पड़ेगा, आपको छः ऐड करना पड़ेगा, इक्कीस, और इक्कीस किसका है, यू का भाई, इक्कीस किसका है, यू का, तो बात हो गई गलत, यू किसी में भी नहीं है, it means इसका मतलब ये कोड है ही नहीं। तो वन से इन्होंने अपोजिट ट्वेंटी सिक्स लिखा, ओके भाई अपोजिट लिखे हुए हैं बच्चों, ये अपोजिट लिखे हुए हैं, इसको छोड़िए। देखो यहाँ वन है तो यहाँ ट्वेंटी सिक्स है, यहाँ सिक्सटीन है, यहाँ इलेवन है, यहाँ अट्ठारह है, यहाँ नौ है, यहाँ नौ है, यहाँ अट्ठारह है, यहाँ तीन है, यहाँ ये पंद्रह है तो बारह है, बीस है तो सब अपोजिट लिखे हुए हैं, सब अपोजिट लिखे हुए हैं, मीन्स सबका सम ट्वेंटी सेवन आ रहा है, ये ट्वेंटी सेवन, ये ट्वेंटी सेवन, बस हो गया क्वेश्चन। अब इसको हम कर देते हैं, देखो ऑरेंज ओ कितना आएगा भाई आपका पंद्रह, अट्ठारह, ए कितना आएगा वन, एन कितना आएगा आपका फोर्टीन, जी कितना आएगा सात और पाँच। तो पंद्रह का अपोजिट कौन सा आएगा बारह, अट्ठारह का अपोजिट आएगा नौ, यहाँ पे तेरह आएगा, यहाँ पे छब्बीस आएगा, यहाँ पे सॉरी देखो आ, देखो पंद्रह का अपोजिट बारह आया, अट्ठारह का अपोजिट नौ आया, तो वन का अपोजिट कितना आया भाई? छब्बीस, ठीक है, वन का अपोजिट आएगा आपका छब्बीस, चौदह का अपोजिट तेरह आएगा, सात का अपोजिट कितना आएगा? बीस, और पाँच का आएगा बाईस। अब बाईस का कोड कितना है भाई आपका? वी, बीस का है टी, तेरह कितना है एम का, छब्बीस कितना है जेड का, नौ कितना आई का, और बारह किसका? एल का। V T M Z I L, V T M Z I L, ठीक है, बिल्कुल कोड निकाल के दूंगा आपको एग्जैक्ट। पेजर, पेजर को क्या लिखा है? मिड्डू लिखा है इन्होंने। पेजर पी कितना है? सोलह, वन, सात, पाँच और अट्ठारह। मिड्डो को लिखिए अब, मिड्डो कितना होगा? तेरह, आई कितना हुआ भाई आपका? नाइन, चार, पंद्रह और पंद्रह। क्लियर। क्या बनना है आपका भाई? माइनस थ्री नहीं, आ, तो एक कोड तो ये बनना है भाई आपका माइनस थ्री प्लस आठ, माइनस थ्री प्लस दस, माइनस थ्री, अब आएगा प्लस बारह, इस तरह से बनेगा। तो इन्होंने को क्या कोड पूछा है? एंजल का पूछा है। ए का मतलब कोड है वन, एन का कोड कितना है आपका? चौदह, सात, पाँच और बारह। तो वन में आप क्या करेंगे, इसमें से माइनस थ्री करेंगे। जब आप वन में से माइनस थ्री करेंगे, आ, हाँ वन में से माइनस थ्री करते ही तो फिश हो जाएगा ना, क्लियर। वन में करते तो माइनस थ्री तो नहीं बन पाएगी बात ना। इसमें ऐसे भी हो सकता है कि भाई आपका वोविल को जो कॉन्सोनेंट है उनको थ्री, उनको थ्री से कम किया जा रहा है और जो वोविल है उसमें plus eight, plus ten, plus twelve ऐसे चल रहा है, ठीक है। अब बात करूँ मैं यहाँ पे ए क्या है, ए एक वोविल है तो वोविल में प्लस एट ऐड होगा, मैं प्लस एट ऐड होगा तो यहाँ पे क्या आएगा? नाइन, और नाइन किसका है भाई? आ, आई का, तो यहाँ पे तो आई आ गया, ठीक है, आई तो आ रहा है, क्लियर। फिर क्या है आपका एन, एन क्या है? एक कॉन्सोनेंट, उसमें तीन कम होगा तो ग्यारह आएगा, तो ग्यारह किसका है? के का, आई के, ठीक है, आई के, यहाँ तक तो बन गया। आगे देखते हैं, जी सात है, इसमें तीन कम होगा चार आएगा, डी आएगा। ई क्या है? ई एक आपका वोविल है, वोविल में फिर इसमें टेन ऐड होगा, ठीक है, क्योंकि ई का यहाँ पे भी टेन है तो फिफ्टीन आएगा, फिफ्टीन किसका? ओ का, और एल बारह, इसमें तीन कम होगा तो आई आएगा। इकडोई, इकडोई बनेगा भाई। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। मरीन को देखो भाई, एम कितना है, एम को लिख रहा हूं मैं पहले, एम है आपका तेरह, वन, अट्ठारह, नौ, चौदह, पाँच। आई कितना है भाई आपका? नौ, अट्ठारह, एम कितना है भाई आपका? तेरह, वी कितना है आपका? बाईस, पाँच और सत्रह। अब देखते हैं भाई यहाँ पे कितना है भाई, चार कम हो गया, सत्रह और तेरह तीस है, नहीं नहीं यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है। फिर सत्रह, पाँच कम हो गया, तो ये क्रॉस में बन रहा है आपका। देखो ये थर्टीन है और ये कितना है सेवनटीन, तो प्लस फोर हुआ। ये वन है, ये कितना है भाई आपका फाइव, तो प्लस फोर हुआ। अट्ठारह है, ये कितना है बाईस, प्लस फोर हुआ। नौ प्लस फोर हुआ, तेरह बन गया। चौदह प्लस फोर अट्ठारह बन गया और पाँच में प्लस फोर नौ हो गया। हो गया आसान, अब तो बहुत आसान हो गया। बी का कितना है दो, ई का कितना है पाँच, ए का कितना है एक, यू का कितना है भाई आपका ट्वेंटी वन, टी का ट्वेंटी और वाई का कितना है ट्वेंटी फाइव। अब दो में चार ऐड करेंगे तो इधर हो जाएगा छः, यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका ग्यारह, एक कितना हो जाएगा आपका, सॉरी चार ऐड हो गए ना तो नौ होगा ना आपका, एक में यहाँ पे पाँच हो जाएगा, यहाँ पे पच्चीस हो जाएगा, यहाँ पे चौबीस हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा उनतीस, यहाँ पे होगा उनतीस। देखना छः किसका कोड है भाई आपका एफ, नौ किसका कोड है आई का, पाँच किसका कोड है ई का, पच्चीस किसका कोड है वाई का, चौबीस किसका कोड है एक्स का और उनतीस किसका कोड है भाई छब्बीस है जेड का, उसमें तीन और ऐड करेंगे तो सी आ जाएगा, that is C, C X Y E I F. ये हो गया भाई आंसर। ठीक है, चलिए जैकेट को, जैकेट को क्या कोड किया गया है भाई, जैकेट को देखो, जे का कोड कितना है टेन, ए का कोड कितना है वन, सी का कोड कितना है तीन, के का कितना है आपका ग्यारह, ई का है पाँच, टी का है ट्वेंटी, एम का कितना है भाई आपका तेरह, ई का कितना है आपका पाँच, एच का कितना है आपका एट, क्यू का कितना है सत्रह, एल का कितना है बारह, बी का कितना है तीन। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। अब देखो यहाँ पे प्लस थ्री ऐड हुआ, प्लस फोर ऐड हुआ, प्लस फाइव ऐड हुआ, प्लस सिक्स ऐड हुआ, प्लस सेवन ऐड हुआ और प्लस एट अगर मैं ऐड करूंगा तो अट्ठाईस हो जाएगा। और अट्ठाईस क्या होगा आपका भाई बी, हाँ यहाँ पे बी का कोड दो है तो बी का, बी को मैं क्या बोल सकता हूँ, देखो बी के दो कोड होते हैं, एक तो दो हुआ और एक हुआ अट्ठाईस, दोनों सही हैं। बी का दो भी कोड है और अट्ठाईस भी कोड है। ठीक है, तो प्लस क्या हुआ यहाँ पे एट ऐड हुआ। ठीक है, अब ब्लेजर में कितना है बी दो है। ठीक है, एल कितना है आपका ट्वेल्व, ए कितना है वन, जेड कितना है आपका ट्वेंटी सिक्स। अब इसमें दो में पहले तीन ऐड होगा तो पाँच होगा, तो पाँच का कोड कितना है भाई आपका ई। फिर इसमें चार ऐड होगा सोलह हो जाएगा, सोलह किसका कोड है आपका पी का। ई और पी देखो इसमें, ई और पी केवल इसमें है, आगे क्वेश्चन को करने की भी आवश्यकता नहीं है, सोल्व हो चुका है। ठीक है, आप चाहें तो इसमें चार की जगह पाँच जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, एक में पाँच जोड़ेंगे छः आएगा तो एफ आ जाएगा, ई पी एफ देख रहे हैं आप। ठीक है, चलिए आगे जोनेल, जोनेल को लिखा गया भाई ये, तो जे का कोड कितना है आपका टेन, ओ का कितना है आपका पंद्रह, एन का कितना है आपका चौदह, ए का है वन, आई का कोड कितना है नाइन, एल का है आपका बारह और ये बारह, ठीक है। आई का कितना है भाई आपका नाइन, आर का कितना है, मैं इसको कोड लिख रहा हूँ अब, एम का कोड कितना है तेरह, डी का चार है, एच का है आपका एट और ओ का कोड कितना है भाई आपका one two three four five six, one two three, इसमें दो बार एल मुझे लगता है एक्स्ट्रा लग गया, एल की आवश्यकता नहीं है इसकी, ठीक है। और ओ का कोड कितना है आपका पंद्रह, ठीक है। तो बड़ा सिंपल हो रहा है यहाँ पे, तो देखो minus one plus three, minus one plus three, minus one plus three, ठीक है। अब पी एल एम देखो, पी, पी का कोड लिखिए, पी है आपका सोलह, माइनस वन करेंगे तो कितना हो जाएगा पंद्रह, और पंद्रह किसका कोड है भाई ओ का। एल का कोड कितना है भाई आपका बारह, इसमें क्या करेंगे हम, प्लस थ्री ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा पंद्रह, तो यहाँ पे भी ओ आ जाएगा। तो ओ ओ देखो किसमें, अच्छा यहाँ पे तो ओ सारों में चल रहे हैं, इसमें भी है, इसमें भी, चलो आगे चलते हैं। एम का कोड कितना है इसमें तेरह, माइनस वन करेंगे तो बारह, और बारह किसका कोड है एल का। ओ ओ एल ये दोनों ठीक है। अभी यू का कोड कितना है भैया इसमें, यू का आपका है ट्वेंटी टू, इसमें से क्या करेंगे थ्री ऐड करेंगे ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव किसका कोड है, ट्वेंटी फाइव कोड है आपका वाई का, ओ ओ एल वाई। तो कौन सा सवाल है भाई, ये चल रहा है बस, बाकी सारे कट चुके हैं, ठीक है। चलिए स्टाफ को क्या लिखा गया है, स्टाफ को देखो, यहाँ देखो टफ क्वेश्चन है, इससे आपकी बहुत अच्छी इन पे कमांड हो जाएगी अल्फ़ाबेट्स पे। अगर अगर आपको अल्फ़ाबेट्स अच्छे से याद है तो वहाँ पे बहुत जल्दी से क्वेश्चन कर लोगे, फिर क्वेश्चन में दिक्कत नहीं आएगी, नहीं तो सारा समय अल्फ़ाबेट्स की काउंटिंग में चला जाता है बच्चों आपका, और फिर आपसे एग्जाम नहीं निकलता, टाइम आपका खत्म हो जाता है। एस कितना है भाई आपका अट्ठारह, सॉरी नाइनटीन, ट्वेंटी, ए वन है, सिक्स है और सिक्स है। यहाँ पे देखो इसको क्या लिखा गया है, इसको काफ़ी बड़ा लिखा गया है वैसे तो, देखते हैं क्या है। आर कितना है भाई अट्ठारह, टी कितना है आपका ट्वेंटी, एस कितना है नाइनटीन, जेड कितना है भाई आपका आर ट्वेंटी सिक्स, सॉरी you, अब यू है ना, यू है आपका ट्वेंटी वन, जेड कितना है आपका ट्वेंटी सिक्स। अब इन्होंने क्या किया है, ओके तो बच्चों इसमें हुआ कि ये है कि जो एक कोड है जैसे एस है, तो एस को इन्होंने क्या किया, उससे एक पहला लेटर, तो एस से पहला लेटर क्या आएगा आर, और एस से नेक्स्ट लेटर आएगा टी। तो एस को इन्होंने लिखा है आर और टी के रूप में। सिमिलरली टी है, टी से एक पहला लेटर कितना आएगा एस, और अगला लेटर कौन सा आएगा यू, तो एस और यू लिख दिया देखो। तो मीन्स हर लेटर से एक पहला और एक अगला वो लेटर इन्होंने लिखा है, ठीक है। अब हम इसको ऐसे ही करेंगे, जैसे ऑर्डर है, ओ ऑर्डर से पहला क्या आएगा एन आएगा, ओ से पहला एन आएगा और उससे अगला क्या आएगा पी, तो ये लिखा मैंने। आर से एक पहला क्यू और आर से एक अगला एस, ये लिखा। डी से एक पहला सी और डी के एक बाद का ई, ई से एक पहला डी और एक बाद का एफ, और आर से पहला एक क्यू और आर से अगला एक S. Clear. N P Q S S C E C E D F Q S, ठीक है, ये वाला राइट आंसर है। चलिए ब्राउज, ब्राउज को क्या लिख रहे हैं भाई, ब्राउज को लिख रहे हैं, देखो बी का कोड कितना है टू, आर का कितना है अट्ठारह, ओ का कितना है पंद्रह, ट्वेंटी थ्री, एस का कितना है अट्ठारह, ई का कितना है पाँच, और जी का कोड देखिए, जी का कोड कितना है भाई आपका सात, यू का कोड कितना है भाई आपका ट्वेंटी वन, वाई का कोड कितना है ट्वेंटी फाइव, क्यू का कोड कितना है सत्रह, टी का कितना है ट्वेंटी और डी का कितना है फोर। क्लियर। चलिए आ, दो, फिर आपका दो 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 ऐड हो रहा है भाई सब में, देखो कैसे, देखो यहाँ पे दो है तो यहाँ पे प्लस टू, यहाँ पे अट्ठारह है प्लस टू, पंद्रह है प्लस टू, तेईस है तो प्लस टू, अट्ठारह है तो प्लस टू, पाँच है तो प्लस टू। क्लियर हो गया? क्लियर। चलिए अब इसको हम लिख लेते हैं ऐसे ही। अमलगम पूछा है, बहुत आसान हो गया। ए का कोड कितना है वन, ठीक है, ए का कोड वन है, एम का कितना है तेरह, वन, बारह, सात, वन और आपका तेरह। तो वन में टू ऐड करेंगे तो थ्री, थ्री, यहाँ पे पंद्रह, यहाँ पे कितना आएगा भाई आपका थ्री, चौदह, नौ, थ्री और पंद्रह। तो पंद्रह कोड किसका है भाई ओ का, थ्री कितना है सी का, आई का, एन का, आ, सी का, ओ का और सी का। O C I N, O C I N C O C, ये वाला आंसर ऑप्शन नंबर ए। चलिए ओके, ब्लड रिलेशन की तरफ देखते हैं कुछ questions. Deepali is daughter of Vijay, तो विजय, दिस इज विजय, अभी विजय का जेंडर नहीं पता। Who is married to Sunita, तो ऑफकोर्स इस तरह के क्वेश्चन में विजय है तो मेल इसको मान के चलने ना, इस तरह की मिस्टेक हो जाती है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। विजय, विजय क्या हुआ प्लस, और यहाँ पे कौन हुआ Sunita minus. Deepali is daughter of Vijay, तो Deepali, this is Deepali.
If Deepali is the wife of Mohit, तो दीपाली क्या है, मोहित की वाइफ है, ठीक है। Then how Mohit related to Vijay, तो मोहित विजय से कैसे रिलेटेड हुए भाई, सन इन लॉ। तो क्या हुआ, सन इन लॉ। क्लियर। चलिए, seeing a portrait Rucha asked Seema, Rucha ने सीमा से पूछा, वुज पोर्ट्रेट इज दिस, कि ये जो तस्वीर है किसकी है। सीमा रिप्लाइड, अब सीमा क्या रिप्लाई देते, हर सन इज द, भाई हर कौन है पहले ये बताओ मुझे। हर बात हो रही है तस्वीर की, जो तस्वीर है ना उसके बारे में बात हो रही है। Her son is the father of my daughter, तो सीमा जैसे let us suppose this is Seema, my daughter, तो सीमा की देखो यहां मैं लिख रहा हूं, सीमा की डॉटर ये हुई, अभी सीमा का जेंडर भूल जाओ आप, Seema this is Seema, Seema की डॉटर ये हुई, माय डॉटर, तो माय डॉटर का फादर कौन हुआ भाई, सीमा का एक प्रकार से हस्बैंड हुआ, ठीक है। और जो ये हस्बैंड हुआ ये क्या है, उस पोर्ट्रेट का सन है, दिस इज ये पोर्ट्रेट है और उसका ये सन है, ठीक है। तो अब क्या भाई, तो एक पोर्ट्रेट किसकी है, तो पोर्ट्रेट है भाई Seema sister, Seema's mother, Seema's mother in law, या कौन है। अब लगाओ आप पोर्ट्रेट में क्या है, हर है, तो हर में कौन हुई, सीमा की मदर इन लॉ। क्लियर दिख रहा है आपका, सीमा की मदर इन लॉ, ठीक है, सीमा की mother in law. Right answer is Seema's mother in law. चलिए, रोहित ओनली ब्रदर विक्रम, तो रोहित का, रोहिता, रोहिता देखो रोहिता है, रोहिता का ओनली ब्रदर विक्रम, तो ये विक्रम हुआ। मैं स्क्वायर से, मैं स्क्वायर से रिप्रेजेंट करता हूँ मेल को और सर्कल से रिप्रेजेंट करता हूँ फीमेल को, ठीक है। आ, या आप ऐसा भी कर सकते हैं, रोहित, रोहिता और Vikram plus, आ, Vikram, Rohita's only brother Vikram is the husband of Kartika's mother, तो मीन्स कार्तिका इनकी डॉटर हुई और इनकी मदर है कार्तिका ही, जो भी है ये आएंगे यहाँ पे, ठीक है। सेजल, जैसे नाम भी दे रखा है सेजल, ठीक है। How is Rohita's mother Chandni related to Kartika, तो रोहिता की मदर है चांदनी, वो कार्तिका से कैसे रिलेटेड है, तो कौन हुई भाई, आपका ये हुई आपकी मैटरनल ग्रैंड मदर, ये ध्यान रखना भाई, मैटरनल ग्रैंड मदर, ठीक है। यहां से भाई कार्तिका से कैसे मैटरनल ग्रैंड मदर, तो ये हुई। चलिए आगे, Arrange the given word in logical हो भाई, देखो बहुत अच्छे इस तरह क्वेश्चन आते हैं भाई। देखो सबसे पहले क्या आएगा, सबसे पहले बड़ा क्या चीज है, सबसे बड़ी होती है गैलेक्सी। गैलेक्सी के बाद कौन से आएगा, फिर आएगा सन। सन के चारों तरफ चक्कर कौन लगाते हैं, प्लेनेट। और सबसे लास्ट में आएगा एस्ट्रॉइड। एस्ट्रॉइड भी छोटे होते हैं एस्ट्रॉइड बोल। तो ये हुआ आपका, अगर मैं इसको देखूं तो चार, एक तीन दो, चार एक तीन दो है क्या इसमें? यस, ये दिस इज क्लियर, चार एक, इनफैक्ट दो बार ये ऑप्शन है, चार एक तीन दो, दो बार एक ऑप्शन है, इसको आपको चेंज करना पड़ेगा, चार एक तीन दो, क्लियर। चलिए आ, ये देखो भाई, हाँ इसमें क्या है, एक लॉजिकल ऑर्डर में करना है। देखो या तो डिसेंडिंग ऑर्डर में होता है या असेंडिंग ऑर्डर। अगर मैं डिसेंडिंग ऑर्डर में देखूँ तो वर्ल्ड सबसे बाद में आएगा, मतलब नंबर दो सबसे बाद में आएगा, नंबर दो। और अगर मैं डिसेंडिंग ऑर्डर में करूंगा, असेंडिंग ऑर्डर में सबसे बाद में आएगा। अगर डिसेंडिंग ऑर्डर में दो, दो शुरुआत में नहीं है तो मतलब ये असेंडिंग ऑर्डर में लिखे हुए हैं। और अगर असेंडिंग ऑर्डर की बात करूँ तो सबसे पहले आएगी नक्की लेक, क्योंकि नक्की लेक कहाँ है? माउंट आबू में है। फिर आएगा आपका माउंट आबू, और माउंट आबू कहाँ है? राजस्थान में, ठीक है। फिर आएगा चार, और राजस्थान कहाँ है आपका? इंडिया में। फिर आएगा तीन, और तीन इंडिया कहाँ है? वर्ल्ड में। पाँच एक चार तीन दो, ठीक है, पाँच एक चार तीन दो, ठीक है। चलिए A is the right answer, ये वाला। ये देखते हैं भाई, आ, देखो सबसे पहले तो आएगा पार्टिसिपेंट्स, पार्टिसिपेंट्स ही नहीं रहेंगे तो क्या कंपटीशन होगा, तो सबसे पहले तो पाँच आ गया, फिर होगा उनमें कंपटीशन दो, और लास्ट में प्राइज मिलेगा, एक भी आना लास्ट में जरूरी है। पाँच और दो देखो पहले तो ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, पाँच दो और लास्ट में एक चल ही रहा है, ठीक है। मेकिंग बाय जज, फिर क्या आएगा भाई आपका? तीन आएगा, फिर आएगा चार विनर, और विनर को मिलेगा प्राइज एक। तो पाँच दो तीन चार एक, पाँच दो तीन चार एक, क्लियर। चलिए तो ये मेकिंग बाय जज, हाँ मेकिंग जज बनाते हैं, ठीक है, चलिए मेकिंग, हाँ चलिए तो ये आंसर होगा पाँच दो तीन चार एक, ठीक है। चलिए टी क्यू यू एस, देखो टी का कितना है ट्वेंटी, क्यू का कितना है भाई सत्रह, यू का कितना है आपका ट्वेंटी वन, और एस कितना है नाइनटीन, यू कितना है आपका ट्वेंटी वन, पी कितना है आपका सोलह, वी कितना है आपका ट्वेंटी टू, और आर कितना है आपका एटीन। कुछ आया समझ? हाँ आया, minus sorry plus one minus one plus one minus one, ठीक है, plus one minus one plus one minus one. अब देखो फायर में एफ का कितना है आपका सिक्स, आई कितना है नाइन, एटीन और फाइव, तो इसमें प्लस वन करो सेवन, माइनस वन करोगे eight, plus one nineteen, minus one करोगे फोर, तो सेवन किसका कोड होता है भाई आपका जी एच, नाइनटीन कितना होगा एस का, और नाइन किसका आई का, जी एच एस आई।
I I think made पाँच में आपका प्लस वन आएगा तो कितना आएगा? सिक्स आएगा ना, और सिक्स किसका होता है भाई? एफ का। जी एच एस एफ, एक मिनट एक मिनट, माइनस वन होगा, माइनस वन, तो यहाँ पे आएगा चार, चार किसका कोड होता है? डी का। G H S D, G H S D, ठीक है, जी एच एस डी। चलिए, एंजियोप्लास्टी हार्ट की सर्जरी, तो डायलिसिस किसके लिए होता है भाई? किडनी के लिए होता है डायलिसिस, ठीक है। चलिए, सैंड कहाँ मिलेगा आपको? डेजर्ट में। वाटर कहाँ मिलेगा आपको? ओशियन में। क्लियर। चलिए, बेल्ट, बेल्ट किस, बेल्ट किससे बनती है? लेदर से। तो ब्रेड किससे बनेंगे? फ्लोर से, आटे से, आटे का जो होता है उससे बनते हैं फ्लोर, ठीक है। चलिए, सारे क्वेश्चन हमने कराए आपको, हंड्रेड परसेंट गारंटी बच्चों हम सिलेक्शन की आपको देते हैं, लेकिन आपको देना होगा टाइम। हॉस्टल में आ जाइए, R I M C R M S Navodaya आपको एकदम सारी अच्छी तैयारी करके भेजाएंगे, भेजेंगे, कभी जीवन में मात नहीं खाने वाले। आपका RMS भी निकलेगा, सैनिक भी निकलेगा, धड़ल्ले से निकलेंगे सारे, सिलेक्शन की गारंटी है, पर आपको टाइम देना पड़ेगा। देखो बच्चों, टाइम होता है जरूरी, हॉस्टल में होता है टाइम। आप हमें छः महीने एक साल का समय दीजिए कम से कम, ताकि हम लोग आपके बेसिक से लेकर सब कुछ तैयार करा सकें। ये हमारे वेरियस बैचेज है, इनमें अपनी सीट को कंफर्म कर लीजिए। ट्वेंटी फाइव सीट्स है सफलता कर्तव्य और टारगेट बैचेज में, कोई दिक्कत नहीं आने वाली, सिलेक्शन की गारंटी है सारे बैच। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पे क्लिक कर लीजिए, क्योंकि इस तरह की अपडेटेड सीरीज हमारे चैनल पे सबसे सटीक और कम समय में आपको मैक्सिमम क्वेश्चन यहाँ पे कराया जाए। Thank you students.